इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है लाल बटन पे क्लिक कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद उसके साथ बेल आइकन है उसके क्लिक करना मत भूलिये वाट सब्सक्राइब फैमिली सबसे वहले लास्ट वीक उफ ट्रांस्फरमेशन है मेरा तो अगर थोड़ से अनरजी लेवल लो है तो माफ कीजिएगा थोड़ा डिप्लीटेड हूं थोड़ी क्याल्टिस कम है बट ये वीडियो जो मैं बना रहा हूं इस पेशल डिमांड प कर सकते हैं मैं हिंदी पर काम कर रहा हूं और आपने बॉड़ी परसंटेज 10% से लोग कैसे लेके आ सकते हैं तो सबसे वह याद रखेगा कि अगर आप 10% बॉड़ी लेवल से जाना कम जाना चाहते तो इसका यह मतलब नहीं कि आफट होने वाले हैं आप बहुत सारी अगर बहुत हेल्फुल होने वाली है और इस वीडियो देखने से पहले आप पहले ही डाइटिंग कर रहे हैं आप वोक आउट्स भी कर रहे हैं अपने प्रॉपर ली और आप अरांड रांड ग्याना से 13% बॉड़ी फैट लेवल के ऊपर हैं अब जब हमने 10% बॉड़ी फैट से नीचे आना है यह पेपर सेंग पानी तो हमें थोड़ चीजें अलग से करनी पड़ती हैं थोड़ इसी डाइटिंग और ट्रेनिंग और काडियो में थोड़ से ट्वीक्स करने पड़ते हैं तो मैं अभी बताने वाला है आपको वह तीन इंपॉर्टन टेप्स और लास् लेकिन जब आप अपने बॉड़ी फैट लिवल्स को 10% से कम लेके जाना जाते हैं तो अपको अपनी क्यारी को थोड़ा सा और कम करना पड़ेगा लेकिन गलती नहीं करनी है आपने एकदम से क्यारीज नहीं खतम करनी है वाट यू आप तो दो इस यूँ आप गिव यॉर 6 weeks to diet down अब यह depend करता body fat levels कितना है आपका अगर let's say 13-14 है तो आप कम से कम 6 हफते दीजे अगर आपका body fat percentage 11-12 है तो 4 हफतों में आपको results आने वाले हैं अब calorie drop करना कैसे है I would suggest कि आप हर हफते 100 calories कम करना शुरू कर दें assuming कि अभी आप 2500 calories खा रहे हैं तो what you will do is कि first week आप 100 calories कम करेंगे यान की 2400 calories, second week 400 calories कम करेंगे यान की 2300 calories और इस तरह कम करते जाएंगे जब तक आपको result नहीं हाता है I would not suggest कि आप 1600 calories से कम जाएं किसी भी case में और ये subjective चीज है आपको धियान रखने अपने weight scale के उपर अगर आपका weight जो है वो कम नहीं हो रहा है ये drop करने से भी तो आप थोड़ी सी calories और कम करने वाले हैं अगर आपका weight एकदम से गिर रहा है और आपको weak feel हो रहा है तो आप अपनी calories drop नहीं करेंगे आप अपनी activity बढ़ाएंगे जो मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ अब हम बात करते हैं कि आपको macronutrients किस तरह होने वाले हैं I will give you a basic basic rule of thumb सबसे पहले protein को जो है आपने ध्यान में रखना है कि protein आप at least 2 grams per kg of your body weight ले रहे हैं तो अगर आप 70 kg के individual है, 70 kg के, तो 2 into 70 यानकी 140 grams of protein at least लेने वाले हैं fats, fats को आपने कम रखना है around about 35 to 50 grams of fats depending on your body weight, अगर आपका body weight कम है तो आप 35 के around रहेंगे अगर आपका body weight जादा है तो आप 50 से उपर न आ जाएंगे अब जो बाती की calories बच गई हैं वो आएंगी हमारी काब से याद रखिए 1 gram of carb 4 calories, 1 gram of protein 4 calories, 1 gram of fat 9 calories अब जब आप calorie deficit करेंगे वो जो 100-100 calories कम करनी है आपने वो mostly आपके काब से कम होनी चाहिए अब बात हम करते हैं second point के और वो है training I would prefer कि आप पहला सबसे बड़ा change लेके आएं अपनी routine में कि आप जो training है वो fasted state में करें अगर आप से ये possible नहीं है तो आप कम से कम fasted state में cardio करें लेकिन cardio के बारे मैं अगले point में बताऊँगा अगर आप training करने वाले हैं तो I would also suggest कि आप 3 supplements जो है आप include करके देख सकते हैं अगर आप afford कर सकते हैं जो पहला होगा वो होगा 100 mg to 300 mg of caffeine depending on your body weight कम body weight के लिए 100 mg, जादा body weight के लिए 300 mg caffeine 30 minutes before your workout उसके बाद हम बात करेंगे L-tyrosine की जो मैंने पहले भी अपनी वीडियो में बताया हुए स्रबन fat loss के बारे में वो उसका link जो है description में दिया हुआ है आप जाके देख सकते हैं तो L-tyrosine को आप लेने वाले हैं 1.5 gram to 3 gram 30 minutes before your gym depending on your body weight अब इसके बाद हमाता 30 supplement जो आप ले सकते हैं वो है acetyl L-carnitine जो आपके fat cells को energy में produce करने के लिए यूस होता है आपके neurological benefits भी देता है उसको आप लेने वाले हैं 1 to 2 grams 30 minutes before your workout अब ये mandatory नहीं है लेकिन अगर इनको लेंगे तो आपको results जो है अच्छे मिल सकते हैं इन तीनों जो products के links है वो description में दे दिया है आप जाके check out कर लिए अब faster state के बाद जो दूसर से बड़ा change आपको नहीं लेके आना चाहिए वो यह है कि आपको high repetitions और low और lighter weights नहीं अपनाने चाहिए बहुत लोग क्या करते हैं कि उनको किसी ने बता दिया होता कि cutting करने के लिए आपको high reps करने चाहिए और weight को कम कर देना चाहिए प्लीज मत कीजिए उससे क्या होने वाला है कि आप फिर से flat दिखना शुरू हो जाएंगे आपके जो glycogen stores है या depletion जादा हो जाएगी और फिर आपको जो वह fat loss के benefit से 10% body fat level से कम आने में या paper thin skin होने में help नहीं होगी यह इसलिए क्यों कि जब आप fat loss कर रहे हैं याप extreme fat loss पर जाना चाहते हैं आपके लिए एक चीज बहुत ज़रूरी है कि आप जितना अपने muscle gain किया है उसको maintain करके रखना है और उससे muscle को maintain करने के लिए आपको heavy weight उठाते रहना पड़ेगा इसलिए I would suggest कि अगर आप compound movements कर रहे हैं तो 8-12 repetitions maintain करके रखिए आपकी strength है थोड़ी सी 15 repetitions तक रहें अब हम बात करते हैं सब के चहेते और जिसमें सबसे बड़ी गलती लोग करते हैं वो है cardio और उसके साथ NEAT जिसके बार में पहले भी अपनी वीडियो में बताया हुआ है उसकी जो वीडियो है वो नीचे है NEAT का मतलब होता है non exercise activity thermogenesis लेकिन मैं अभी बताता काडियो के बाद अब जब काडियो की बात होती है लोग क्या करते हैं फैट लॉस को सुनकर धेरों काडियो करना शुरू कर देते हैं हर जिन काडियो करना शुरू कर देते हैं लेकिन अगर आप ज़्यादा काडियो करेंगे तो आपकी जो बॉड़ी है वो डैप करके आप आपका muscle loss करने लग जाएगी और आपका fat loss जो भी slow हो जाएगा बहुत लोगों को cardio ज़रूरत ना भी पड़े क्योंकि वो genetically enhanced होते हैं यहाँ वो performance enhancement drugs यान की steroids ले रहे हैं लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ नाचरली बात करने वाले हैं अगर आप 10% body fat level से कम आना चाते हैं तो आपको शायद cardio करनी ही पड़ेगी because आप एक limit तक ही अपनी calories को drop कर सकते हैं उसके बाद जो deficit create पर करना पड़ेगा आपको वो सिरफ activity या exercise या cardio से थ्रू होने मना है again एकदम से cardio नहीं बढ़ाना है what I would suggest कि आप हर हफते अपनी activity को बढ़ाना शुरू कीजिए cardio की form में let's say आपने 4 हफते दिया हैं खुद को 10% body fat level से कम आने के लिए तो what you will do is in the first week आप क्या करने वाले हैं आप एक high intensity interval training का session लगाने वाले हैं और एक low intensity steady state cardio का session लगाई हैं यांकि brisk walk या something like that अब 30 to 45 minutes का low intensity session लों चाहिए और 10 से 15 minutes का high intensity interval training अगर आप high intensity interval training के बारे में और जानना चाहते हैं मैंने एक बहुत अच्छी cardio technique बताई हुई है ninja cardio उसका link जो है description में आप जाके देख सकते हैं अब next week आप क्या करने वाले हैं आप एक high intensity interval training करेंगे और इस बार दो low intensity steady state training sessions कर देंगे वो 30 to 45 minutes के इससे क्या होगा आपके जो activity है throughout the week वो बढ़ने वाली है इसी दरा third week में आप क्या करेंगे आप दो high intensity interval training sessions करेंगे और दो low intensity steady state stress sessions तो हर अपके आप activity बढ़ाते जा रहे हैं कार्डियो के साथ सब मैंने एक और चीज़ इंट्रीज की थी NEAT non exercise activity thermogenesis ये वो activity है जो unplanned होती है जिसका मतलब ये है कि जैसे आप office में काम कर रहे हैं आप खड़े होकर walk करना शुरू कर रहे हैं या आप घर से लेकर अपने जिम तक cycle पर जा रहे हैं walk करके जा रहे हैं ये जो सारी activities हैं ये नीट में introduce होती है what I would suggest कि जैसे जैसे आप अपने fat loss program की तरफ बढ़ते जा रहे हैं आप ये NEAT को non exercise activities homogenesis को increase करते जाएं किस तरह आप एक progress tracker रख सकते हैं एक fitbit watch या apple watch कोई भी watch ले लीजिए जिसमे steps आप गिन सकते हैं तो आपने क्या करना है हर दिन goal रखना है कि जितने steps आपने पिछले दिन किये थे उससे 100 या 200 steps आज जादा करेंगे अगर आप ये चीज़ करना शुरू करेंगे तो हर घंटे में आप 10 से 20 calories जादा burn शुरू करना शुरू कर देंगे और आप इसको calculate करके देखिए अगर पूरे दिन में 24 घंटे हैं और इसमें 16 घंटे भी आप नीट बढ़ाते हैं तो almost almost आप लगा के देखिए कि 320 calories extra burn हो रही है एक दिन में और इसको week में calculate करेंगे तो around about 2100 calories extra burn होगी तो अपने cardio levels दीड़े दीड़े बढ़ाना शुरू कीजिए और अपनी नीथ जो non exercise activities homogenesis है एक progress ट्रेकर करेंगे थू अपने steps increase करना शुरू कीजिए यहां को sport यहां swimming विएरा करना शुरू कर दीजिए शाम को तो इससे क्या है कि आप deficit और create कर पाएंगे now comes the bonus tip जिसके बारे में मैंने वीडियो के शुरूआत में बताया था यह bonus tip बहुत ही जरूरी है because बहुत लोगों के body fat levels कम भी हो जाते हैं लेकि उनके water retention रह जाती है तो what I would suggest की जैसे ही आप 10% body fat level से कम जाना चाहते हैं उस time पे आप सिरफ natural foods पे switch कर जाएं कोई भी चीज जो package form में आती है या कोई भी ऐलर्जेंस जैसे की gluten, dairy, soy कोई भी चीज जो body में inflammation create करती है उसको please avoid करें आप gluten free, dairy free or soy free diet पे जा सकते हैं सिरफ कुछ हफते के लिए ताकि जो water retention होती है इस inflammation की वज़ा से और जो packaged foods आते हैं जिसमें flavors or preservatives होते हैं उन सब को अपनी diet में से बाहर निकाल देजिए सिरफ non-inflammatory foods को रखिए हमने सीखा सबसे पहला point आपने dieting जो है slowly and steadily करनी है हर हफते थोड़़वड़ी calories कम करते जाना है second cheese 2 gram per kg of body weight protein लेना है 35-50 grams of fats और जो बाकी calories है वो carbs लेनी है और जो calories आप कम करने वाले हैं हर अटे वो carbs से कम करनी है third point training अपने muscle को maintain करने के लिए और fat loss के ज़ादा से ज़ादा benefits लेने के लिए आपने heavy weights उठाते रहना है compound movements 8-12 repetitions isolation movements 12-15 repetitions cardio आपने हर अटे धीरे धीरे introduce करनी है और अपनी जो NEAT है यहनकी non exercise activity thermogenesis यह increase करते रहना एक progress tracker यह activity tracker के through I hope आपको इस वीडियो पसंद आई subscribe to the channel लाल बटर में हिट कीजिए अगर आपको नया सीखने को मिला bell icon पर click कीजिए बहुत जल मैं अपनी transformation की वीडियो लेकर आ रहा हूं Instagram पे follow करना मत भूलिये the username is Rabina Fitness I'm gonna see you very soon again with another informative video till next time keep going keep growing stronger